हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online GS by Diwakar में। मैं सत्यम परमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है अच्छे होंगे और कमेंट में भी बताएं आप कैसे हैं। तो अभी तक हमने जनवरी से मई तक का डिस्कस किया था Current Affairs, जिसमें कि कंबाइंड था। ये हम नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें दिसंबर से लेके मई तक का अलग-अलग मंथ का हम इसमें करेंगे। अभी क्या है कि आपने देखा होगा कई सारी वैकेंसीज हैं जो कि 2023 से 24 के बीच में आने वाली हैं, तो इसके लिए हम पहले से ही तैयार होके चले। करंट तो हर एक में आनी है, तो हमने सोचा क्यों ना हम हर मंथ का करें। तो हम इसको शुरू करेंगे दिसंबर से और हर महीने का इसको हम करते जाएंगे। दिसंबर का हम जल्दी से जल्दी फिनिश करेंगे, फिर इसके के बाद जनवरी का, फिर फरवरी का, मतलब एक दो एक दो मंथ में या फिर मतलब 30 से 40 दिन में हम पूरा छः महीने का कवर करके अपने जुलाई से या जून से आगे कंटिन्यू करते जाएंगे, साथ में आ जाएंगे। तो अभी हम दिसंबर से शुरू कर रहे हैं, इसका कि हो जाएगा आपका 8 से 10 दिन में। फिर हम करेंगे जनवरी का लेंगे, जनवरी का भी 8 से 10 दिन में हम कंप्लीट कर लेंगे। फिर उसके बाद में हम फरवरी का ऐसे करके 8 से 10 दिन में हम कंप्लीट करते जाएंगे सभी महीनों को। और फिर हम जहाँ से हम शुरू हो जाएगा, जब ख़त्म हो जाएगा उस मंथ से शुरू कर देंगे। ठीक है, तो देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन देखते हैं इसमें, एक मिनट। हम्म, 19 दिसंबर 2022 के मध्य आईएचआरसी का तिरसठवां सत्र कहाँ आयोजित हुआ था? तो इसका ऑप्शन दिया गया है भोपाल, लखनऊ, वाराणसी या नई दिल्ली। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, लखनऊ में इसका तिरसठवां सत्र आयोजित हुआ था। कब हुआ था ये? 18 से 19 दिसंबर के बीच में हुआ था। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के लखनऊ कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है, इसको तो जानते ही होंगे। और इसको उद्घाटन किसने किया था? ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उद्घाटन किया था इसका उत्तर प्रदेश सरकार के परिवहन मंत्री एवं राज्य मंत्री जो थे स्वतंत्र प्रभार दयाशंकर, दया शंकर, इन्होंने इसको उद्घाटन किया था। ये आईएचआरएससी की स्थापना कब हुई थी? तो इसको भी देख लेते हैं। भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख अभिलेख समिति, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1919 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका सचिवालय कहाँ पे है? दिल्ली में है, नई दिल्ली में इसका सचिवालय है।
और ये है क्या? तो ये अभिलेखों, रचनाकारों, संरक्षकों एवं उपयोगकर्ताओं का उनका एक अखिल भारतीय मंच है। ये I H R C के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी अध्यक्षता I H R S C की अध्यक्षता करता है कौन? केंद्रीय संस्कृति मंत्री करते हैं। इसमें 134 सदस्य शामिल हैं इस टाइम पे। नेक्स्ट, 18 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिलोंग मेघालय में कितनी राशि तय की गई परियोजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन और लोकार्पण किया गया? 2230, 2450 करोड़ या 3125 करोड़ से अधिक या 4350 करोड़ से अधिक। तो इसके बारे में ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 2450 करोड़ रुपए से अधिक इसका लोकार्पण करने के लिए इन्होंने राशि तय की थी। नेक्स्ट, 11 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नागपुर मेट्रो के पहले चरण को राष्ट्र को समर्पित किया और दूसरे चरण का शिलान्यास किया। इन दोनों चरण के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो नागपुर मेट्रो के पहले चरण का निर्माण लागत राशि छियासी सौ पचास करोड़ रुपए से अधिक है। दूसरे चरण का शिलान्यास प्रधानमंत्री ने खापरी मेट्रो रेलवे स्टेशन पर किया था। दूसरे चरण का निर्माण लागत राशि सड़सठ सौ करोड़ रुपए से अधिक होगी। नागपुर मेट्रो के पहले चरण की कुल लंबाई बत्तीस सौ किलोमीटर होगी। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन इसमें सही नहीं ढूंढना है, सॉरी बत्तीस सौ नहीं बत्तीस किलोमीटर। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। कितने है इसकी? बत्तीस किलोमीटर नहीं होगी, इसकी जो लंबाई है कुल वो है अड़तीस किलोमीटर, अड़तीस point two one five kilometre इसकी लंबाई होगी। तो ऑप्शन इसका गलत पूछा गया है, इसमें नहीं पूछा गया तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, 11 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन राष्ट्रीय आयुष संस्थान को राष्ट्र को समर्पित किया। विकल्प में कौन संस्थान इन तीन संस्थानों में शामिल नहीं है? तो अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान गोवा, राष्ट्रीय यूनानी चिकित्सा संस्थान गाजियाबाद, राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान दिल्ली या फिर राष्ट्रीय सिद्ध संस्थान चेन्नई।
ऑप्शन दिया गया इसका ऑप्शन हमें पूछा है इसमें राष्ट्र को समर्पित किया गया है, विकल्प में कौन सा संस्थान इन तीन संस्थानों में नहीं है, तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी राष्ट्र राष्ट्रीय सिद्ध संस्थान चेन्नई इसमें शामिल नहीं है। और किसने समर्पित किया था? तो नरेंद्र मोदी ने, प्रधानमंत्री इस टाइम पे 11 दिसंबर 2022 को ये किया गया था। नेक्स्ट, नवंबर 2022 में भारत के रजिस्ट्रार जनरल आरजीआई के कार्यालय द्वारा जारी मातृ मृत्यु दर 2018 से 20 के संबंध में संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय रिजर्व बैंक को 1 दिसंबर परिचालन शुरू करने की घोषणा की गई। इस प्रायोगिक परिचालन की शुरुआत में चार शहरों मुंबई, नई दिल्ली, बेंगलुरु और भुवनेश्वर को शामिल किया गया। एक मिनट, नीचे ऑप्शन है इसके, या फिर अच्छा दो ही ऑप्शन इसके दिए गए हैं। ऑप्शन में पूछा गया है केवल एक, केवल दो, या दो और एक, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों, दो और एक दोनों ही सही हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने एक दिसंबर परिचालन शुरू करने की घोषणा की थी, ये सही है। इस प्रायोगिक परिचालन की शुरुआत में चार शहरों मुंबई, नई दिल्ली, बेंगलुरु और भुवनेश्वर इनको जोड़ा गया है, ये भी सही है। तो इन शहरों के नाम आप ध्यान रखिएगा, पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, एक मिनट, ओहो, एक जिला एक उत्पाद ओडीओपी की तर्ज पर उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई एक जिला एक खेल योजना ओडीओएस के तहत प्रयागराज जिले हेतु चयनित खेल का क्या नाम है? तो इसमें कौन सा खेल चयन किया गया है ये भी देखते हैं। बैडमिंटन, लॉन टेनिस, हॉकी या तैराकी। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी लॉन टेनिस। किसकी तर्ज पर की गई है? तो एक जिला एक उत्पाद, इसकी तर्ज पर ये योजना शुरू की गई है। शुरुआत किसने की है? तो यहाँ के यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, इन्होंने इसको शुरू किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसमें क्या होगा कि जो उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिले हैं ना, उसमें प्रत्येक जिले में एक खेल की पहचान की जाएगी और उसको उसमें बढ़ावा दिया जाएगा। मतलब जिलेवार इसमें खेल होंगे और उसमें इसको बढ़ावा दिया जाएगा सभी खेलों को। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इन खेलों को तैयार किया जाएगा। ये इसकी योजना के तहत ये होना है।
कई जैसे खेल दिए गए हैं, जैसे मथुरा में जूडो के स्थान पर अब कुश्ती होगी, बलिया में बैड बैडमिंटन बैडमिंटन के स्थान पर एथलेटिक्स है, श्रावस्ती में बैडमिंटन के स्थान पर कबड्डी है। ऐसे कई खेल हैं जो कि इनको ज़िले के हिसाब से इनको पहचान मिलेगी। नेक्स्ट, सत्ताईस से तीस दिसंबर, तीस नवंबर 2022 तक इक्यावन, इकतालीसवें रामायण मेले का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं ए अयोध्या, चित्रकूट, जनकपुर या श्रृंगवेर श्रृंगवेरपुर। ठीक है, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए। देखिए आज थोड़ा सा बोलने में दिक्कत आ रही है क्योंकि टाइम इस टाइम हो चुका है साढ़े ग्यारह और थोड़ी सी आज नींद आ रही है क्योंकि सुबह से टाइम ही नहीं मिल पाया था रेस्ट करने के लिए, तो रेस्ट नहीं हो पाया, इसलिए आज नींद आ रही है, पर सेशन कंप्लीट करना था ये वाला। हाँ, तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए अयोध्या। शुभारंभ कब हुआ था इसका? सत्ताईस नवंबर को 2022 में। आयोजन स्थल अयोध्या हो गया। समापन कब होगा? तीस नवंबर, एक मिनट, इसका शुभारंभ हुआ था सत्ताईस नवंबर को और समापन हुआ था तीस नवंबर को। किसने किया था? योगी आदित्यनाथ ने किया था, मुख्यमंत्री हैं यूपी के। नेक्स्ट, तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं, यह चीन का अपना अंतरिक्ष स्टेशन है। नवंबर 2022 में इस स्टेशन के लिए तीन अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा गया। ऑप्शन इसके दिए गए हैं, ऑप्शन एक में कोई एक, दो दूसरा, एक और दो दोनों और कोई भी नहीं। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा यह चीन का अपना अंतरिक्ष स्टेशन है, बिल्कुल सही है। इस स्टेशन पर तीन अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा गया था, ये भी सही है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। कब भेजे गए थे ये? नवंबर 2022 में भेजे गए थे, जो कि यहाँ पे दिया गया है। किसने भेजा था? चीन स्पेस एजेंसी ने भेजा था। किसने भेजा था? चीनी स्पेस एजेंसी ने इसको भेजा था। तीन अंतरिक्ष यात्री, इनका नाम है फी जुनलांग, डेंग क्वेमिंग एवं झांगलू। एक मिनट लिख देती हूँ, वैसे इतने नाम आने नहीं है, पर एक बार फिर भी लिख लो, यहाँ लिख देती हूँ। फी जुनलांग, डेंगू या क्वेमिंग और दूसरा झंग, तीसरे हैं झांगलू। ये तीनों थे जिनको अंतरिक्ष स्पेस में भेजा गया है। नेक्स्ट, एक मिनट छोटा कर लूँ इसको। और एक किस रॉकेट से इसको भेजा गया है, तो ये और है, तो इसका नाम है लॉन्ग मार्च टू एफ रॉकेट से इसको भेजा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 20 नवंबर 2022 को केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने पूर्वोत्तर के पहले क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान आर राइम के अत्याधुनिक परिसर का उद्घाटन कहाँ किया है? आइजोल में, शिलांग में या गुवाहाटी या सिलचर में? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, सिलचर में इसको आयोजित किया गया है। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। किसने किया इसका उद्घाटन? तो केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका, इसमें सिर्फ इतना ही जानना है। 11 नवंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में श्री नाड प्रभु केम्पेगौड़ा की प्रतिमा का अनावरण किया। इस प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है? ये इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी 108 फीट इसकी ऊंचाई है। किसका उद्घाटन किया है? नाड प्रभु, नाड प्रभु केम्पेगौड़ा। कहाँ पर किया गया है? बेंगलुरु में। लंबाई है 108 फीट। प्रतिमा किसकी है? तो ये कांस की, कांसे की, जो कांस्य होता है ना, कांस्य एवं स्टील की ये मूर्ति है, प्रतिमा जो बनाई गई है। प्रतिमा का नाम क्या है? ये काफी इम्पोर्टेंट है। प्रतिमा का नाम है statue of, statue of prosperity. ये नाम आप याद रखना, ये पूछा जा सकता है, ये इसका नाम है। बाकी कितने कहाँ सा लगा, कितना क्या लगा, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। किसने किया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। नेक्स्ट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, चला गया। हम्म। भारत का जी ट्वेंटी अध्यक्षता की पहली शेरपा बैठक 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यह बैठक 4 से 7 दिसंबर 2022 के मध्य जयपुर राजस्थान में हुआ था। भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत हैं। ऑप्शन दिया गया इसका केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या एक भी नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, हाँ, ऑप्शन सिर्फ इसमें बी सही होगा इसका, भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत हैं, ये सही हो जाएगा।
ये जयपुर में नहीं ना होके ये कहाँ पे हुआ था? उदयपुर में हुआ था। अगर यहाँ पे उदयपुर होता तो ये भी ऑप्शन आपका राइट हो जाता। नेक्स्ट, विश्व बाल दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह नवंबर, बीस नवंबर, इक्कीस नवंबर या अठारह नवंबर? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, बीस नवंबर को इसमें मनाया जाता है। इस बार की इसकी थीम क्या रखी थी? थीम थी इसमें inclusion for every child, inclusion for every child. देखिए आप राइटिंग से ज़्यादा मेरे बोलने पर ध्यान दिया करें, हाथ से लिखने में राइटिंग ऐसी ही आ जाती है। अभी उद्देश्य क्या था इसका? उद्देश्य तो सबका एक ही होता है, विश्व भर में बच्चों के बीच जागरूकता और बच्चों के कल्याण को सुधार करना। इसमें कोई नई बात नहीं है, सभी यही बोलते हैं। नेक्स्ट, बाईस से पच्चीस नवंबर 2022 के मध्य यूनेस्को इंडिया अफ्रीका हैकथॉन कहाँ आयोजित हुआ था? तो इसका ऑप्शन दिए गए हैं पुणे, हैदराबाद, मुंबई या ग्रेटर नोएडा। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ग्रेटर नोएडा। ग्रेटर नोएडा में कहाँ पे? तो जो गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय है ना, वहाँ पे इसको आयोजित किया गया था। तो ये है क्या यूनेस्को इंडिया अफ्रीका हैकथॉन? ये एक छत्तीस घंटे का कार्यक्रम होता है। कितने घंटे का होता है ये? छत्तीस घंटे का ये कार्यक्रम होता है, जो छात्रों के लिए होता है, शिक्षकों और अध्यापक और जो भारत के अनुसंधान या जो रिसर्च कर रहे होते हैं उन समुदायों और अपने अफ्रीकी साझेदारों को इसके एक मंच पर ये लाता है। मतलब उन सबको इकट्ठा करता है, उनकी जो भी अच्छाइयाँ होती हैं या जो उनके मन विचार होते हैं या फिर जो वो मतलब क्रिएटिविटी होती है उसको वो एक मंच पर लाते हैं और प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट, एक से दस दिसंबर मध्य 2022 के मध्य तेईसवें हॉर्नबिल महोत्सव का आयोजित आयोजन किया गया। किस राज्य में किया गया ये? असम में, मेघालय, त्रिपुरा या नागालैंड? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, नागालैंड में। नागालैंड में कहाँ? तो किसामा, कोहिमा ना, नागालैंड में किया गया था। कसामा, कभी कभी स्पेसिफिक नेम पूछ लिया जाता है, तो ये कसामा में किया गया था। उद्घाटन किसने किया था? तो उपराष्ट्रपति हैं जो अपने इंडिया के जगदीश धनखड़ ने। और ये है क्या? तो ये उस राज्य का सबसे बड़ा असाधारण संस्कृति उत्सव है। कैसा? साधारण नहीं, असाधारण।
इसमें कई सारी जो जनजाति होती हैं, आगंतुक होते हैं, सभी को नागा जनजाति और उनकी संस्कृति विशिष्टता को देखने का भी इनको अवसर मिल जाता है। नेक्स्ट, नवंबर 2022 में जारी प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स 2022 में भारतीय शहर मुंबई का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। Prime global city index Q three, तो इसमें 22, 23, 24 या 25, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए, बाईस बाईस को स्थान प्राप्त हुआ है। कब हुआ, कब ये आई थी रिपोर्ट? नवंबर 2022 में। जारी कौन करता है इसको? नाइट फ्रैंक, ये इसको जा, जारी करते हैं। कितने शहर इसमें शामिल है ग्लोबल सिटीज इंडेक्स में? तो इसमें 45 शहर इसमें शामिल हैं। 45 के नाम आप जानने के, जैसे दुबई हो गया, मियामी, टोक्यो, लॉस एंजल्स, जो कि सबसे शीर्ष पर कौन है? शीर्ष पांच याद रखने होते हैं। तो पहले पर हो गया आपका दुबई, पहले पर दुबई हो गया, दूसरे पर मियामी हो गया, मियामी जो कि यूएसए में है, तीसरे पर टोक्यो हो गया, तीसरे पर टोक्यो हो गया, और आगे लिख देती हूँ, चौथे पर आपका लॉस एंजल्स हो गया, फोर्थ पर लॉस एंजल्स हो गया, लॉस एंजल्स, और फाइव पर हो गया आपका गोल्ड कोस्ट जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। ये इसके शीर्ष पांच हो गए। नेक्स्ट, विस्फोटक नियम 2008 के प्रावधानों से छूट से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नवंबर 2022 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो को इस नियम से छूट दी गई। इसरो को इस नियम से छूट अंतरिक्ष रॉकेट के ठोस प्रणोदक के निर्माण, भंडारण और परिवहन तथा उपयोग के लिए दी गई। तो इसका ऑप्शन, ऑप्शन एक, केवल एक दिया गया है, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, एक और दो दोनों इसका सही हो जाएगा। किसको छूट दी गई? तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो को इसमें दिया गया छूट। किस उद्देश्य से इसको छूट दी गई थी? तो ठोस प्रणोदक के निर्माण, भंडारण और परिवहन तथा उपयोग के लिए इसको छूट दी गई थी। व्यापार सुगमता करने के लिए किसने छूट दी थी? तो छूट दी थी इसको उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग DPIIT की शाखा पेट्रोलियम और विस्फोटक सुरक्षा संगठन STE से इसको छूट मिली थी। नेक्स्ट, 28 नवंबर 2022 को चौथी भारत फ्रांस वार्षिक रक्षा वार्ता कहाँ आयोजित हुई? ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन ए मुंबई, पेरिस, नई दिल्ली या वार्सा। ऑप्शन सही हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, नई दिल्ली में वार्ता ये हुई थी। सह अध्यक्षता इसमें किस मतलब अध्यक्ष के साथ में कौन रहा था भारत की तरफ से? तो भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तथा फ्रांस के सशस्त्र बल मंत्री सेबेस्टियन लेकोर्न ये इसमें रहे थे। इसमें क्या किया गया था? ये जब वार्ता हुई थी, बैठक हुई थी, तो उसमें क्या, उसमें बोला था कि प्रमुख क्षेत्रों में मेक इन इंडिया पर ध्यान देने के साथ साथ उसमें क्या रक्षा उद्योग सहयोग भी करना है, ये इसकी वार्ता हुई थी। नेक्स्ट, 29 नवंबर से 1 दिसंबर 2022 के मध्य सातवें वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का आयोजित कहाँ किया गया? बेंगलुरु, हैदराबाद, जयपुर या नई दिल्ली? ऑप्शन सही हो जाएगा इसका ऑप्शन डी नई दिल्ली। सातवें वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली में। डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। थीम क्या थी इसकी? थीम थी इसकी जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी। थीम जरूर देख लीजिएगा, जियो पॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी है ना, ये आप थोड़ा पूरा कर लेना। नेक्स्ट, 26 नवंबर 2022 को केंद्रीय मंत्री संजीव कुमार बालियान ने कहा पशु संगरोध प्रमाणन सेवाएँ क्वारंटाइन सर्टिफिकेशन सर्विसेज स्टेशन का उद्घाटन किया? इसका ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन ए मथुरा, हेसरघट्टा, करनाल या इज्जत नगर। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी हेसरघट्टा। हेसरघट्टा तो देखो स्पेसिफिक नाम है, इसको पता ही नहीं होगा, लेकिन हाँ ये कहाँ पे है? बेंगलुरु कर्नाटक में है ये। उद्घाटन किसने किया था? संजीव कुमार बालियान ने किया था, जो कि कौन है? एक केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, मत्स्य पालन, पशुपालन, डेयरी मंत्री ये हैं। नेक्स्ट, इसकी फुल फॉर्म है, ये भी देख लो, एनिमल क्वारंटाइन सर्टिफिकेशन सर्विस, ये जो दिया गया है इसकी फुल फॉर्म दी गई है। नेक्स्ट, 20 से 28 नवंबर 2022 के मध्य तिरपनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 गोवा की राजधानी पणजी में आयोजित हुआ है। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इस वर्ष महोत्सव का फोकस देश फ्रांस था। Spanish film I have electric dreams ने प्रतिष्ठित गोल्डन पिकॉक पुरस्कार जीता। टॉलीवुड के मेगास्टार चिरंजीवी को 2022 का इंडियन फिल्म पर्सनैलिटी पुरस्कार प्रदान किया गया। इनमें से कौन सा सही पूछा गया है, यानी कि इनमें से कोई एक सही है। ऑप्शन इसके साथ नीचे दिए हैं। हाँ, ऑप्शन केवल एक या केवल दो, एक और दो दोनों, या इनमें उपयुक्त सभी। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इस वर्ष महोत्सव का फोकस देश फ्रांस था, सही है। स्पेनिश ठीक है। चिरंजीवी 2022 को इंडियन फिल्म पर्सनैलिटी पुरस्कार प्रदान किया गया था, ठीक है। उपयुक्त तो सभी, इसका ऑप्शन सही हो जाएगा डी, सभी सही है। ये कहाँ पर हुआ था? गोवा पणजी में हुआ था। कब से कब से कब तक हुआ था? अट्ठाईस, बीस से अट्ठाईस नवंबर तक हुआ था। इस संस्करण में कितने देशों ने भाग लिया था? उन्यासी देशों ने इसमें भाग लिया था और 280 के करीब इसमें अच्छी से अच्छी फिल्में दिखाई गई थी। नेक्स्ट, ई गवर्नेंस पर 25वें राष्ट्रीय सम्मेलन N G E N C G 2022 में संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 26 से 27 नवंबर 2022 के मध्य यह सम्मेलन जयपुर में आयोजित हुआ था। सम्मेलन का मुख्य विषय थीम नागरिक उद्योग और सरकार को समीप लाना था। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ऑप्शन दिए गए हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, क्योंकि ये जयपुर में आयोजित नहीं हुआ था। एक मिनट, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, ये सेकंड नंबर का ऑप्शन इसमें सही है। और इसमें जयपुर में आयोजित नहीं हुआ था, ये जम्मू कश्मीर में हुआ था, जो कि कटरा जगह है, वहाँ पे इसको आयोजित किया गया था। बाकी इसकी थीम थी नागरिक उद्योग और सरकार को समीप लाना, ये इसकी थीम सही थी। Bringing citizen industry and government closer, ये इसकी थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओहो, इक्कीस दिसंबर इक्कीस नवंबर 2022 को किस देश ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल पार्टनरशिप की अध्यक्षता ग्रहण की थी? ऑप्शन ए सही हो जाएगा चीन, बी सही हो जाएगा नॉर्वे, जापान या भारत। ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा आपका option D Bharat. Artificial artificial intelligence पर ग्लोबल पार्टनरशिप की अध्यक्षता किसने की थी? भारत ने। लॉन्च कब हुआ था? 2020 में ये लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट, हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने किस हिमालयी पशु को खाद्य पशु के रूप में मंजूरी दी है? तो यह है हिमालयी ताहर, हिमालयी भेड़ या हिमालयी याक या हिमालयी चितल। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, हिमालयी याक को इन्होंने पशु, खाद्य पशु के रूप में मंजूरी दी है। मंजूरी करता कौन है? तो F S S A I, ये ही मंजूरी प्रदान की है इन्होंने। कौन कौन से राज्य से संबंधित हैं खाद्य पशु के रूप में जिनको मंजूरी दी है? उसमें जो हिमालयी राज्य कौन कौन से हैं? तो अरुणाचल प्रदेश हो गया, सिक्किम हो गया, उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, ये राज्य हो गए। मंजूरी तिथि कब है? तो 26 नवंबर 2022, जो कि तिथि विथि नहीं पूछी जाती है, अगर पूछ भी ली तो 26 नवंबर 2022, ठीक है। नेक्स्ट, 19 नवंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश में 600 मेगावाट के कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन को राष्ट्र को समर्पित किया। यह किस जिले में बनाया गया है? ऑप्शन इसका दिया गया पूर्वी कामेंग, पश्चिमी कामेंग, उत्तरी कामेंग या दक्षिणी कामेंग। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, पश्चिमी कामेंग। कितना फैक्चुअल क्वेश्चन इसको पूछा गया है, पश्चिमी कामेंग में इसको बनाया गया है। और इस हवाई अड्डे का नाम क्या है? तो डोनी पोलो हवाई अड्डा इसका नाम है। निर्मित कहाँ पर निर्माण बना है ये? तो पश्चिमी कामेंग ईटानगर में ये बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 दिसंबर 2022 को India H two alliance Bharat hydro alliance में छह सदस्यों को शामिल होने के बाद इस अलायंस की कुल सदस्यों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, 15 हो गई है इसकी संख्या। नेक्स्ट, हाल ही में किस वैश्विक संगठन तापमान ग्लोबल वार्मिंग के खिलाफ लड़ाई में सहयोग करने वाले देशों के लिए खुला अंतर्राष्ट्रीय जलवायु क्लब बनाया गया है? ओपन इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब कहाँ पर बनाया गया है? तो ऑप्शन इसका सही, सही दिया गया है जी ट्वेंटी। अच्छा, इसके ऑप्शन इसी में दिए गए हैं, थोड़ी दिखे नहीं थे। ए में जी ट्वेंटी, जी सेवन, यूरोपीय संघ या शंघाई सहयोग। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा जी सेवन, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। किस देश ने इसकी पहल की थी? तो जर्मनी ने इसकी पहल की थी। घोषणा कब की थी? 12 दिसंबर 2022 को। पृष्ठभूमि क्या है? अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में क्लब स्थापना पर इसको सहमति मिली गई है। नेक्स्ट, तेरह दिसंबर 2022 को भारत ने किस देश के साथ प्रवासन और गतिशीलता पर संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया? तो जर्मनी, फिनलैंड, डेनमार्क या फ्रांस। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, फिनलैंड ने। स्थान ये कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था दिल्ली में। हस्ताक्षर किसने किए थे? केंद्रीय विदेश मंत्री बी मुरलीधर। कौन? बी मुरलीधर। और कौन थे? फिनलैंड के रोजगार मंत्री सूती सूती तोला हेटेन। एक मिनट, नाम लिख ही देती हूँ उनका, सुती तुला हेटेनेन, ये फिनलैंड की तरफ से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीबीसी द्वारा दिसंबर 2022 में जारी 100 प्रभावशाली महिलाओं की सूची में कितनी भारत महिलाओं को शामिल किया गया है? तो इसमें पाँच, चार, तीन, दो। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, चार महिलाओं को इसमें शामिल किया है। जारी किसने किया है? बीबीसी ने। कब किया गया था? छः दिसंबर 2022 को। नाम क्या है जो चार लोगों को, चार भारतीय महिलाओं को इसमें शामिल किया है? उनका नाम है सिरसा बांदला, जो कि वैज्ञानिक अभियांत्रिकी हैं, प्रियंका चोपड़ा, जो इनको तो आप जानते ही होंगे, अभिनेत्री हैं, स्नेह जावले जो कि सामाजिक कार्यकर्ता हैं, और गीतांजलि श्री, ये ये कौन है? ये लेखिका हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी बीबीसी की? बीबीसी की स्थापना हुई थी आपकी 1922 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है इसका? लंदन में है। लंदन कहाँ पे है आपका? यूके में है। और अध्यक्ष कौन है इस टाइम इसके? तो अध्यक्ष हैं रिचर्ड शार्प, लिखा ही नहीं है इसमें, रिचर्ड शार्प ये इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, नवंबर 2022 में जारी वैश्विक प्रतिमा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इस सूचकांक में स्विट्जरलैंड को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। इसमें भारत को 101वां स्थान प्राप्त हुआ है। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। भारत को इसमें एक सौ एकवां स्थान प्राप्त हुआ है। शीर्ष पांच देश कौन से हैं? मतलब जो पहले पांच देश कौन से हैं? पहले पांच पे है, पहले नंबर पे है आपका स्विट्जरलैंड, दूसरे पर आपका सिंगापुर हो गया, तीसरे पर डेनमार्क, चौथे पर हो गया यूएन और पांचवें पर हो गया स्वीडन। ये शीर्ष पांच देश हैं जिनको कि आप याद रखिए। नेक्स्ट, दिसंबर 2022 में जारी ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो इस रैंकिंग में दक्षिण कोरिया शीर्ष स्थान पर है, भारत को अड़तालीसवां इसमें स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन इसका सही हो जाएगा केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा option A, sorry option B इसका सही हो जाएगा। इसमें भारत को अड़तालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ये सही है। शीर्ष देश कौन सा है इसका? दक्षिण कोरिया ना होके यहाँ पर सिंगापुर होता तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाता। ठीक है, अभी क्या होता है जैसे कि हम लोग को नहीं समझ आता है, हम इसको एक और तो दोनों ही लगा देते हैं, लेकिन कभी-कभी ये भी गलत हो जाता है, तुक्के मारना भी गलत ही हो जाता है। 22 नवंबर 2022 को आयुष मंत्रालय ने ऑस्ट्रेलिया में स्थित किस यूनिवर्सिटी में आयुर्वेदिक विज्ञान में शैक्षणिक पीठ एकेडमिक चेयर स्थापित करने की घोषणा की है? मोनाश यूनिवर्सिटी या Western Sydney University, Melbourne University या क्वींसलैंड यूनिवर्सिटी। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा option B Western Sydney University. घोषणा किसने की है? आयुष मंत्रालय ने। कितनी अवधि के लिए ये रहेगी? तो तीन साल के लिए ये रहेगी। कब हुई थी इसकी घोषणा? 22 नवंबर 2022 को। चलिए नेक्स्ट, प्रथम वो सॉरी टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा नवंबर 2022 में जारी ग्लोबल एम एम्प्लॉयबिलिटी यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में भारत के किस स्थान संस्थान ने भारतीय संसाधनों संस्थानों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? आईआईटी दिल्ली, आईआईटी बॉम्बे या आई विज्ञान भारतीय विज्ञान संस्थान या भारतीय प्रबंध संस्थान अहमदाबाद। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए आईआईटी दिल्ली। यहाँ पे इसने क्या किया? शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। कौन सा संस्करण है ये? तो ये है बारहवा बारहवा ये संस्करण है। जारी किसने किया था? टाइम्स हायर एजुकेशन इनने इसको जारी किया था। नेक्स्ट, हिंद महासागर रिम एसोसिएशन मंत्रिपरिषद की बाईसवीं बैठक से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 24 नवंबर 2022 को यह बैठक ढाका बांग्लादेश में हुई थी। आई ओ S I O R A की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन दिया गया सी एक और दो दोनों दोनों ही इसके सही हो जाएंगे। 24 नवंबर 2022 को यह बैठक ढाका बांग्लादेश में हुई थी, ये ध्यान रखिएगा। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1997 में हुई थी। नेतृत्व किसने किया था इसका? तो नेतृत्व इसका किया था केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह, इन्होंने इसका नेतृत्व किया था।
नेक्स्ट, नवंबर 2022 में अंतरिक्ष में बंदरों के प्रजनन पर चर्चा में हो रहा प्रोजेक्ट किस देश से संबंधित है? अमेरिका, इजराइल, चीन या जापान? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, चीन इसके देश से संबंधित है। नेक्स्ट, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। तेईस नवंबर 2022 को विश्व स्वास्थ्य संगठन और रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र अमेरिका ने किस रोग के प्रति बढ़ते खतरे के बारे में बताया कि वर्ष 2021 में 40 मिलियन बच्चों को उस रोग का टीका नहीं दिया गया। तो ये कौन सा रोग है? मलेरिया, डेंगू, खसरा या पोलियो? तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी, खसरा। नेक्स्ट, नवंबर 2022 में जारी नेटवर्क रेडीनेस सूचकांक 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इस सूचकांक में सिंगापुर को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। इस सूचकांक में भारत को इकसठवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो इसके ऑप्शन सही हो जाएंगे, ऑप्शन दिए गए हैं एक, केवल दो, एक और दो दोनों। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत को इसमें इकसठवां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को ने किस देश की ग्रेट बैरियर रीफ को विश्व विरासत स्थलों के खतरे की सूची में जोड़ने की सिफारिश की है? तो ये तो सिंपल सा ही सभी को आ गया होगा। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे है आपकी? ऑस्ट्रेलिया में है, ये इसको पूछा है। Next question, Indo Pacific regional dialogue 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो इसके ऑप्शन दिए गए तेईस से पच्चीस नवंबर 2022 के मध्य यह सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। यह भारतीय नौसेना का एक शीर्ष स्तर का अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक सम्मेलन है। ऑप्शन इसके दिए गए हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। पच्चीस से तेईस से पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस के मध्य सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। तो कहाँ पर आयोजित हुआ था? यह नई दिल्ली में हुआ था। भारतीय नौसेना का एक शीर्ष स्तर अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक सम्मेलन है, ये भी सही है। नेक्स्ट, अच्छा, तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और हमारा चैनल है ONLINEGSBYDIWAKAR, जिसको कि आप प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें आपको छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी तैयारियां बहुत ही कम प्राइस में आपको मिल जाएंगी, जिसके कि नोट्स, पीडीएफ और वीडियो लेक्चर्स आपको एक लाइन से सीरियल वाइज आपको लगे हुए मिल जाएंगे, जिससे आपको बार-बार देखने में भी परेशानी ना होगी। एक बार बैच लेने के बाद में आपको एक साल तक इसका पूरा बैच ये बना रहता है, जिसको आप कितनी भी बार चाहें देख सकते हैं। तो अपने फ्रेंड्स को भी ये शेयर कीजिए, जो भी अपने टीचिंग लाइन से अन्य किसी लाइन में ये तैयारी कर रहा है तो सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा। सभी को शेयर कीजिए। मिलते हैं हम कल अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। एक मिनट लिख के जाएंगे हम आपको। Thank you. मिलते हैं कल हम, ठीक है, बाय।